Seven day hair care challenge का आज है दूसरा दिन और दूसरे दिन मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो आपके बालों को नेचुरली काला बनाने का काम करता है। अगर आप इसे यूज़ करते हैं सही तरीके से तो आपके बाल जल्दी से काले भी हो जाएंगे और साथ ही साथ Premature hair greying की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। मैंने पहले ही बता दिया था आप लोगों को कि जो seven day hair care challenge मैं शेयर करने वाली हूँ इसमें कुछ रेमेडी ऐसी होंगी जो आपके बालों को रिग्रो करेंगी, कुछ आपके बालों को काला बनाएंगी, कुछ आपके बालों को झड़ने से रोकेंगी। तो आज की जो रेमेडी है ये आपके बालों को नेचुरली काला बनाने का काम करती है, Premature hair greying की जो प्रॉब्लम है उसको खत्म करने का काम करती है। Premature hair greying जो होता है वो नेचुरल प्रोसेस नहीं होता है, उसमें क्या होता है कि बाल समय से पहले ही सफेद हो जाते हैं, जिसको आप पूरी तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। हमारी कुछ गलतियां होती हैं जिसकी वजह से हमारे बाल समय से पहले सफेद हो जाते हैं।
अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो गए हैं तो उन्हें कलर करने के लिए आपको क्या इस्तेमाल करना है ये तो बताऊंगी ही इस वीडियो में। साथ ही साथ आपको अपने बालों को किस तरीके से केयर करना है ताकि आपके बाल सफ़ेद ही ना हो समय से पहले और बुढ़ापे तक ऐसे ही काले बने रहें। ये जो वीडियो है ना वो मेरे एक्सपीरियंस पे भी बेस्ड है, क्योंकि मेरे बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो गए थे, लेकिन अभी आप देखेंगे तो मेरे सारे बाल वापस से काले हो चुके हैं।
नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आपको अपने बालों से प्यार है, आप अपने बालों को लंबा घना बनाना चाहते हैं, काला बना के रखना चाहते हैं, नेचुरल रेमेडीज आप ट्राई करते रहते हैं, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके की वीडियोज मैं हमेशा अपने यूट्यूब चैनल पे लेके आती ही रहती हूँ। और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। और हाँ, अगर आप लोगों को मेरी रेमेडीज अच्छी लगती हैं, यूजफुल लगती हैं, तो मेरी मेहनत को अप्रिशिएट करने के लिए एक लाइक कर दीजिएगा। जहाँ जहाँ आप शेयर कर सकते हैं शेयर करिएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
देखिए, एक विशेष तरीके का ऑयल होता है जिसका इस्तेमाल करने से आपके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते। जो बाल समय से पहले सफ़ेद हो चुके हैं वो भी काले हो जाते हैं। आजकल की जनरेशन का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि कोई ऑयलिंग करना ही नहीं चाहता, लेकिन ऑयलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे हेयर केयर का। हमारे यहाँ देखिए इंडिया में लोगों के बाल सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं। पूरे विश्व में अगर आप कंपेयर करेंगे तो हमारे इंडियन लोगों का बाल सबसे अच्छा होता है, इसीलिए क्योंकि हमारे यहाँ का जो हेयर केयर होता है वो डिफरेंट होता है और इस हेयर केयर में जो ऑयलिंग होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है। देखिए, ये जो ऑयल है ये है Kalonji Oil. इसमें मैंने ऐड किया है भृंगराज। भृंगराज एक आयुर्वेदिक हर्ब होती है जो हमारे बालों को नेचुरली काला बनाने का काम करती है। भृंगराज और Kalonji Oil का कॉम्बिनेशन हमारे बालों को बहुत ही जल्दी काला बनाएगा। ऑयल को सबसे पहले गुनगुना गर्म कर लेना है। उसके बाद ऑयल लगाने से पहले आपको अपने हेयर फॉलिकल को स्टिमुलेट करना होगा ताकि वो सारा जो ऑयल है उनको एब्जॉर्ब कर ले।
किस तरीके से स्टिमुलेट करना है, इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने एक ब्रश लिया हुआ है। इस तरीके का सिलिकॉन का ब्रश आता है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं। तो इस ब्रश से क्या करना है आपको कि अच्छे से अपने स्कैल्प की मसाज कर लेनी है। इस तरीके से मसाज करने से हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट होता है, जिससे कि हमारे जो हेयर फॉलिकल्स होते हैं ना वो एक्टिव हो जाते हैं। फिर आप जो भी चीज़ लगाते हैं उसका पूरा का पूरा आपको फ़ायदा मिलता है। अब ये जो ऑयल है इसको मैंने गुनगुना गर्म किया हुआ है और इस ऑयल को अच्छे से पूरे स्कैल्प में आपको लगाना है सबसे पहले, फिर पूरे बालों की लेंथ में लगानी है। ऑयल लगाने के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट सा प्रोसेस करना है, उसको ज़रूर करिएगा। फिर उसके बाद एक बहुत ही अच्छी सी चीज़ मैं शेयर करूंगी जो आपके बालों को इंस्टेंटली ब्लैक बनाने का काम करेगा। एक ऐसी चीज़ होगी जिसे आपको खाना होगा। तो आज की वीडियो आपके बहुत काम की है, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा, ठीक है। अब देखिए, ये जो मैंने बताया था कि Kalonji Oil- आपको लेना है, उसमें भृंगराज डालना है। अब देखिए 200 ml Kalonji Oil- में कम से कम 4 चम्मच के बराबर भृंगराज पाउडर डाल दीजिए, ड्राई भृंगराज डाल दीजिए, जो भी आपके पास है, ठीक है। भृंगराज का लिंक, Kalonji Oil- का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप जरूर चेक कर लीजिएगा। अब देखिए क्या करना है कि Kalonji Oil- में भृंगराज पाउडर डालिए और इसे इन्फ्यूज़ होने के लिए एक महीने तक छोड़ दीजिए धूप में। फिर उसके बाद इसका इस्तेमाल करिएगा एक महीने के बाद, तब आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। अच्छे से ऑयलिंग कर ली है मैंने, पूरे स्कैल्प में भी लगा लिया है, बालों की लेंथ में भी लगा लिया है। अभी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सा स्टेप बचा हुआ है जो आपको ऑयलिंग करने के बाद ज़रूर करना होगा, अगर आप उस ऑयल का पूरा का पूरा फ़ायदा लेना चाहते हैं तो। तो आपको क्या करना है, अपने बालों को स्टीम देना है। स्टीम देने के लिए गर्म पानी लीजिए, हॉट वाटर नहीं होना चाहिए, गुनगुना गर्म पानी होना चाहिए। इसमें माइक्रोफाइबर की Turban Towel मैंने डिप की हुई है, आप कोई भी टॉवल ले सकते हैं, लेकिन Turban Towel इस्तेमाल करने से क्या होता है कि आपके बाल बहुत ही अच्छे से एक जगह टिके रहते हैं। इस Turban Towel का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब देखिए, बहुत गर्म पानी रहेगा तो आपका हाथ भी जलेगा, बाल भी जल जाएगा, इसलिए ज़रूरी है कि गुनगुना गर्म पानी रखिए, बहुत गर्म पानी नहीं होना चाहिए। ऐसा पानी होना चाहिए कि आप अपना हाथ 10 मिनट तक डाल के रखें पानी में तो आपका हाथ जले ना, ठीक है। तो अभी देखिए इसको अच्छे से मैं निचोड़ लूँगी और अपने बालों में रैप कर लूँगी इस तरीके से। अगर आप चाहें तो इस तरीके से इसको रैप करके छोड़ दीजिए, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके बालों में स्टीम देर तक रहे तो ऊपर से कोई भी थिक टॉवल आप रैप कर लीजिए, ठीक है। थिक टॉवल रैप कर लीजिए या फिर आ, कोई स्वीट शर्ट है तो उसको रैप कर लीजिए। तो इस तरीके से क्या होता है कि जो स्टीम होती है वो निकलती नहीं है, देर तक आपके बालों में रहती है। इसको मैं 15 मिनट के लिए छोड़ती हूँ, उसके बाद निकाल देती हूँ। अब देखिए, बालों को धुलने के लिए आप कौन सा शैम्पू इस्तेमाल कर रहे हैं ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर आप Chemical वाली शैम्पू का यूज़ करते हैं तो मैंने नोटिस किया है कि मेरा हेयर लॉस भी ज़्यादा होता है, बालों में बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। इसीलिए मैं मार्केट का कोई भी शैम्पू यूज़ नहीं करती हूँ और आज मुझे लगता है कि 3-4 साल तो हो ही गए होंगे। मैं सिर्फ और सिर्फ होममेड शैम्पू का ही इस्तेमाल करती हूँ। तो ये जो नेचुरल शैम्पू है इसको अच्छे से मैं पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगाऊंगी और कम से कम 2-3 घंटे छोड़ूंगी, फिर नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लूँगी।
अब मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी चीज़ शेयर करने वाली हूँ जो आपके बालों को तुरंत ही काला बनाने का काम करता है, और ये है नेचुरल डाई। ठीक है, नेचुरल डाई को बनाने के लिए आपको क्या करना है कि सब्जा का बीज लेना है। सब्जा का बीज मतलब कि बेसिल सीड। अब देखिए, बेसिल सीड हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। यहाँ पे स्पेशली हम लोग इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि इसका नेचर एल्कलाइन होता है। साथ ही साथ ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, हेयर ग्रोथ भी सपोर्ट करती है, बालों से डैंड्रफ वगैरह भी ख़त्म करने का काम करती है। तो हमारे बालों के लिए सब्जा का बीज, बेसिल सीड बहुत अच्छी होती है। अब यहाँ जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है रोजमेरी हर्ब। रोजमेरी हर्ब भी अल्कलाइन होता है नेचर में। हेयर लॉस स्टॉप करने में, बालों को वापस से रिग्रो करने में बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट है। तो आपको एक मुट्ठी के बराबर रोजमेरी हर्ब भी डाल देना है। इन दोनों चीज़ों को हमें बॉयल करना है तब तक जब तक ये रिड्यूस होकर हाफ नहीं हो जाए। बेसिकली हमें इसे थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इसीलिए अच्छे से इसको पकाते रहिए धीमी आंच पे। ठीक है, जब ये अच्छे से पक जाता है तब हमें क्या करना है कि गैस बंद कर देना है, इसे ठंडा कर लेना है। अब जब ये अच्छे से ठंडा हो जाता है तब हमें इसे स्ट्रेन कर लेना है, क्योंकि इसमें बहुत सारा लिक्विड है तो पूरा हम लोग ग्राइंड नहीं कर सकते एक ही साथ। तो हमें क्या करना है, इसको स्ट्रेन करके थोड़ा सा लिक्विड निकाल लेना है, बाकी हमें ग्राइंडर में डालना है और अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको ग्राइंडर में डाल दिया है, अच्छे से ग्राइंड भी कर लिया है, बहुत ही अच्छा सा पेस्ट हमारा बन के तैयार हो गया है। इसको मसलिन क्लॉथ की हेल्प से हम अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे। जो थोड़ा सा लिक्विड हमने निकाला था उसको भी इसी के साथ मिक्स कर लेना है। अब हमें इसे थोड़ा सा और गर्म कर लेना है, एकदम ठंडा लिक्विड हमें यूज़ नहीं करना है, तो इसे गुनगुना गर्म कर लेना है, एकदम गर्म नहीं करना, गुनगुना गर्म ही चाहिए। ठीक है, तो इसको मैंने अच्छे से गर्म भी कर लिया है। अब देखिए, आपको लेना है एक बॉल, कांच का लेना है, नॉन मेटेलिक होना चाहिए, लोहे का, स्टील का ऐसा कोई बर्तन आपको नहीं लेना है, कॉपर का भी नहीं चाहिए। या तो प्लास्टिक लीजिए या तो बेहतर होगा कि आप ग्लास लीजिए, चीनी मिट्टी का भी आप ले सकते हैं। ठीक है, अब गर्म पानी हम लोग इसमें गुनगुना गर्म पानी डाल रहे हैं तो प्लास्टिक ना हो तो ही अच्छा है, तो इसीलिए चीनी मिट्टी या फिर ग्लास का बर्तन लीजिए। अब इसमें मैंने इंडिगो पाउडर डाला, प्योर हंड्रेड परसेंट indigo powder आपको डालना है। जो भी इंडिगो पाउडर आप खरीद रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल होना चाहिए, प्योर होना चाहिए। ठीक है, गुनगुने लिक्विड की हेल्प से हम इसका बहुत अच्छा सा पेस्ट बना देंगे। पेस्ट बनाने के बाद इसे आधे घंटे के लिए ढक के छोड़ दीजिए। आधे घंटे बाद आप देखेंगे तो इंडिगो बहुत ही अच्छे से एक्टिवेट हो गया है। एक्चुअली इंडिगो जो है ना वो एल्कलाइन सॉल्यूशन में बहुत अच्छे से काम करता है। तो इसमें जब भी आप कोई भी चीज़ ऐसी ऐड करते हैं जो एल्कलाइन हो नेचर में, तो ये बहुत जल्दी एक्टिव हो जाता है और आपके बालों को इंटेंस ब्लैक बनाने का काम करता है। जितने भी आपके सफ़ेद बाल होंगे बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएंगे। लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम ये है कि ये परमानेंट डाई है नहीं और बहुत जल्दी आपके बालों से निकल भी जाती है। लेकिन अगर आप यूज़ करते रहेंगे ना, आपके बाल बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगे। तो इसको अच्छे से पूरे स्कैल्प में और इस तरीके से पूरे बालों की लेंथ में लगा लेना है। इसे लगा के आपको कम से कम चार पाँच घंटे के लिए छोड़ना है। चार पाँच घंटे के बाद नॉर्मल वाटर से आपको हेयर वॉश करना है। हेयर वॉश करने के बाद आप देखेंगे आपके सारे बाल अच्छे से कवर हो गए हैं। जितने भी सफ़ेद बाल थे वो सारे अच्छे से कवर हो जाएंगे। लेकिन हाँ, अगर आप बहुत अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो इससे एक दिन पहले आप हीना इस्तेमाल कर लीजिए।
हिना से क्या होगा कि बाल ऑलरेडी अच्छे से कवर हो जाएंगे, फिर इंडिगो लगाएंगे आप तो आपके पूरे बाल बढ़िया से कवर हो जाएंगे, सफ़ेद नहीं दिखेंगे। अब मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी चीज़ शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको खाना है। एक बहुत अच्छा सा ये स्नैक है। इसके लिए आपको चाहिए मूंगफली, पीनट। पीनट तो बहुत ही अच्छा होता है और इजीली अवेलेबल होता है, हर जगह मिल जाता है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होता है, सभी लोग व्रत में इसको खाते भी हैं। तो आपको क्या करना है, पीनट लेना है। पीनट बहुत अच्छा सोर्स होता है iron, zinc, selenium, calcium, magnesium, protein का, और ये सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट हमारे बालों को मजबूत भी बनाते हैं, काले भी बनाते हैं। आपको अच्छे से इसे रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करने के बाद एक अलग बर्तन में निकालिए, इसे ठंडा होने दीजिए। देखिए जो मार्केट का नमकीन होता है ना, उसकी जगह आपको इसे कंज्यूम करना है। अब आपको थोड़ा सा ऑयल डालना है एक स्टील के बर्तन में। अब इसमें आपको जो लाई होती है ना, मर, मुरमुरा बोलते हैं, मरमरा नहीं, पफ्ड राइस बोलते हैं इसको इंग्लिश में, तो इसको अच्छे से आप भून लीजिए ताकि एकदम करारा हो जाए, ठीक है। फिर हमें क्या करना है कि इसको ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है और इसको लगातार चलाते रहिएगा, नहीं तो ये बहुत जल्दी पकड़ लेता है, जल भी जाता है, तो ध्यान रखिएगा। अब मैं इसको एक बड़े बर्तन में निकाल दूंगी। अब इसी में जो हमने रोस्ट किया हुआ था पीनट यानी मूंगफली, इसको भी डाल देना है। एक बहुत ही अच्छी सी चीज़ इसमें और ऐड होगी और ये है रोस्टेड चना। जो चने का दाना होता है ना, इसको इसमें डाल देना है। चना हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर भी प्रोटीन, आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है, हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। मार्केट का जो नमकीन होता है वो हमारे हेल्थ के लिए उतना अच्छा नहीं होता, इसीलिए आपको इस तरीके का नमकीन अपने घर में बना के रखना चाहिए ताकि सब लोग खाएं और सब लोग हेल्दी हो। देखिए अपने बालों को हेल्दी रखने के लिए ना छोटी छोटी चीज़ों का आपको बड़ा ध्यान रखना होता है। ऐसा नहीं है कि बस एक दो चीज़ ही कर लो तो आपके बाल हेल्दी हो जाएंगे। वैसे अगर आपके बाल हेल्दी हैं, आप हेल्दी हैं तो अच्छी बात है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। आपको अपना भी ध्यान रखना चाहिए, अपने बालों का भी खास ध्यान रखना चाहिए। और ये जो हेल्दी चीज़ है, इससे सिर्फ आपके बाल ही नहीं हेल्दी होंगे, आप पूरे के पूरे हेल्दी होंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ग्लास के, कांच के एयर टाइट कंटेनर में इस तरीके से आप रख दीजिए। अब जब भी आपको खाना है, खाने का एक बहुत ही अच्छा सा तरीका मैं बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, थोड़ा सा नमक लेना है, इसमें आप एक दो लहसुन डाल दीजिए और अपने स्वाद के हिसाब से इसमें मिर्ची डाल दीजिए। कुछ लोग थोड़ा सा ही तीखा खा के एकदम चिल्लाने लगते हैं, कुछ लोग बहुत तीखा खाते हैं, तो अपने हिसाब से इसमें मिर्ची आप ऐड कर दीजिए। धनिया की पत्ती अगर मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं मिलती है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, इतना ही सफिशियंट है। अच्छे से इसको कूट लीजिए, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। और ये जो चटनी है ना, इसमें पानी वानी नहीं डालना, सूखी चटनी ही चाहिए, ठीक है, इस तरीके की। और जो हमने नमकीन बनाया था उसके साथ इसको खाना है। किस तरीके से वो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। जब भी मुझे खाना होता है ना, मैं थोड़ा सा, ये दो लोगों के लिए है, सिर्फ अकेले मैं पूरा नहीं खा जाऊंगी। तो आपको क्या करना है, ये जो दाना है, नमकीन है, इसको लेना है और ये जो चटनी है ये लेना है। दोनों चीज़ों को खाइए, कितना मज़ा आएगा मैं आपको बता नहीं सकती।
मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा क्रीम शेयर किया है जो आपको अपने चेहरे पे लगाना है। इस क्रीम के अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो आपकी स्किन के अंदर कोलेजन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करती हैं, आपके स्किन को यूथफुल, ग्लोइंग और हेल्दी रखने का काम करती हैं। तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा, यहाँ पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस क्रीम को लगाना शुरू करिए, देखिए आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी, एकदम हेल्दी हो जाएगी। इस बात की गारंटी आपको मैं दे रही हूँ क्योंकि मैं इन्हीं सारी चीज़ों का यूज़ करती हूँ। और पहले जब मैं स्टोर बॉट चीज़ें यूज़ करती थी तो मेरी स्किन कैसी थी और अभी मेरी स्किन कैसी है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। मतलब मेरी स्किन ना बहुत रफ और डैमेज टाइप की थी, लेकिन अभी जैसी भी मेरी स्किन है आप देख सकते हैं मैंने कोई भी मेकअप वियर नहीं किया है, ये देखिए। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा अगर आप अपनी स्किन को ग्लोइंग बनाना चाहते हैं तो। ये थी मेरी आज की वीडियो, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।